Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे यूनिट 11 Fraction. आइए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। कहता है here is a bar of chocolate. आप देख सकते हैं यहाँ पे एक चॉकलेट दिख रहा है हम लोगों को। यहाँ पे दो स्टूडेंट हैं, पहला है राहुल और दूसरा है रोहन। ये राहुल और ये रोहन, आप देखिए। ओके, चलिए अभी ना दोनों चॉकलेट को इक्वली बांट रहा है। क्या कहता है, Rahul and Rohan share the chocolate equally among themselves. दोनों बराबर बराबर चॉकलेट लेते हैं। तो आप बताइए कि राहुल को कितना चॉकलेट मिलेगा? हाफ मिलेगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ हाफ। ओके, तो I have half of the chocolate. तो अभी यहाँ पे ब्लैंक दिया हुआ है, आप देखिए, है ना, ब्लैंक दिया हुआ है। इसमें क्या हम लोग फिल करेंगे? I too have half of the chocolate. यहाँ पे हम लोग फिल करेंगे हाफ। ओके, समझ गए, बहुत ही इजी है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड नंबर है, कहता है आ, Raman has printed a gate red in colour. Raman ना रेड कलर से गेट को प्रिंट करता है। What part of the gate is printed in red. तो अभी आप यहाँ देखिए पिक्चर में आपको दिख रहा है हाफ, है ना, ये हाफ पोर्शन जो है वो रेड से प्रिंटेड है। और अभी आपसे पूछा गया कि कितना रेड से प्रिंटेड है, what part of the gate is printed in red. तो हम लोग जस्ट यहाँ पे लिखेंगे हाफ। ओके, इजी है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं। Here is a collection of 12 marbles. कितने मार्बल्स हैं यहाँ पे? 12 मार्बल्स हैं। By drawing line divide the collections into two equal parts. दो बराबर पार्ट्स में हमको बांट देना है, है ना। तो यहाँ पे कितने मार्बल्स हैं? 12 मार्बल्स हैं। हमको टू पार्ट्स में डिवाइड करने हैं, तो 6 होगा और 6 होगा। तो अभी आप बीच से एक लाइन को ड्रॉ कर लीजिए। ओके, देखिए इधर आपके 6 मार्बल्स हो जाते हैं, इधर भी आपके 6 मार्बल हो जाते हैं। तो बहुत ही सिंपल था, आपको बीच से एक लाइन ड्रॉ करना था। अब इसमें भी आपको बीच से लाइन ड्रॉ करना है। तो आप देखिए यहाँ से हम लोग बीच से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो क्या होता है, 6 marbles left side, 6 marbles right side, ये डिवाइड होगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहता है by drawing lines divide the collections of 20 buttons into 4 equal parts. 4 parts में हमको यहाँ पे डिवाइड करने हैं इक्वल पार्ट्स में। तो हम लोग कैसे डिवाइड करेंगे? तो देखिए हम लोग लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, तो हम एक लाइन वैसे ड्रॉ किए, फिर एक लाइन ड्रॉ कर लिए, फिर एक लाइन ड्रॉ किए। देखिए ये क्या हो गया ना, हम ये जो बटन्स हैं ये 4 पार्ट में बढ़ चुके हैं। ओके, और हर एक पार्ट में कितने हैं, तो हर एक पार्ट में 5 बटन्स हमको दिख रहे हैं। ओके, अब सेकंड बी नंबर को कर लेते हैं। तो बी नंबर में ना पहले हम लोग बीच से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और फिर एक लाइन फिर ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पे जो पहला लाइन होगा वो वर्टिकल होगा, दूसरा लाइन हॉरिजॉन्टल होगा। तो यहाँ पर भी आपका फोर पार्ट में बढ़ जाता है। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे Fraction ऑफ अ कलेक्शन। तो look at the given figure. यहाँ पे हम लोग को एक सर्कल दिखाया गया है, आप देखिए, ओके। और इस सर्कल के कितने पार्ट्स हैं? इस सर्कल को फोर पार्ट्स में बांट दिया गया है और इसमें से वन पार्ट जो है ना उसको क्या किया गया है, कलर कर दिया गया है, ओके। तो अभी ना शेडेड पार्ट को कैसे दिखाया गया है, देखिए यहाँ पे कहता है one out of four equal parts is shaded, मतलब फोर पार्ट में से एक पार्ट क्या है ना, शेडेड है। तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कैसे दिखाएंगे, तो it can be represented by one by four, है ना। इसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे वन फोर्थ, है ना, वन फोर्थ इसको हम पढ़ेंगे। चलिए और दूसरा बात करें कि कितना पार्ट इसका शेडेड नहीं है, तो आप देखिए कि इसमें थ्री पार्ट्स हैं जो शेडेड नहीं है। तो अनशेडेड पार्ट को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, अनशेडेड पार्ट को रिप्रेजेंट करेंगे थ्री फोर्थ्स, ओके। इसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे, थ्री फोर्थ्स। तो ये हम लोग, अ, थोड़ा सा जान लें कि कैसे यहाँ पे हम लोग रीड करेंगे Fraction को। और आगे आइए, यहाँ पे और भी हमारे पास है, यहाँ पे बॉक्स हम लोग देख रहे हैं ना, तो कितने बॉक्स हैं यहाँ पे, टोटल नाइन बॉक्सेस हैं। अब इसमें से बीच वाला जो बॉक्स है वो कलर है यानी शेडेड है, तो इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, है ना, वन नाइन्थ से रिप्रेजेंट करेंगे और पढ़ेंगे क्या, वन नाइन्थ। फिर इसमें से कितने बॉक्सेस हैं जो अनशेडेड हैं, तो ये हमारे पास है एट नाइन्थ्स, ओके, क्लियर हो गया। चलिए इस तरह से और भी हम आगे बढ़ लेते हैं। हमारे पास अब आ जाता है वर्कशीट वन। तो वर्कशीट वन में हमको क्या करना है, देखिए, set the figures that represent the given Fraction। तो अभी हमको सेट करना है। तो हम लोग पहले यहाँ पे, अ, ये देखिए अपना एक ट्रायंगल है, इसको कितने पार्ट में बांटा गया है, थ्री पार्ट्स में बांटा गया है। और हमको कितने पार्ट को दिखाना है, तो टू थर्ड, है ना, टू थर्ड यहाँ आप देख रहे हैं ना। तो इसमें से थ्री पार्ट्स में टू पार्ट्स को हमको क्या करना है, सेट कर देना है। तो आइए हम लोग सेट कर देते हैं। तो यहाँ देखिए हमने क्या किया है, आ, टोटल कितने पार्ट्स से, टोटल थे थ्री पार्ट्स, तो उसमें से टू पार्ट्स को हमने क्या किया, सेट कर लिया। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे बी नंबर पे टोटल कितने पार्ट्स हैं, टोटल कितने बॉक्सेस हैं यहाँ पे, फिफ्टीन बॉक्सेस हैं। अब उसमें से हमको क्या करना है ना, सेवन बॉक्सेस को क्या करना है, सेट कर देना यानी कलर कर देना है। तो आइए हम लोग इसको भी कर लेते हैं। तो यहाँ भी हम लोगों ने क्या किया ना, सेवन पार्ट्स को सेट कर दिया है। और चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, हमारे पास सी नंबर है, इसमें से टोटल फाइव ट्रायंगल्स को हम लोग देख रहे हैं, कितने ट्रायंगल्स हैं, फाइव ट्रायंगल्स हैं। इसमें से क्या करना है हम लोगों को ना, तो थ्री ट्रायंगल्स को कलर कर देना यानी सेट कर देना है। तो आइए हम लोग कर लेते हैं इसको भी।
तो यहाँ पे हम लोगों ने इसको कलर कर लिया है। आप एक ये ध्यान रखेंगे कि जब भी आप कलर कर रहे हैं तो किसी भी आ, पार्ट को आप कलर कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो पार्ट कलर किया वही आपको करना है। किसी भी थ्री ट्रायंगल्स को आप कलर कर सकते हैं। चलिए डी नंबर को कर लेते हैं हम लोग। फोर फोर पार्ट्स को क्या करना है, सेट करना है। टोटल सिक्स पार्ट्स हैं। तो ये ना हम लोग इसको भी कर लिए और ये लास्ट का है हमारे पास E number six six eighth okay तो मैं ये आपके लिए छोड़ देता हूँ, ये आप कर लीजिएगा। ओके चलिए अब हम लोग नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। तो यहाँ पे कहता है write the fraction to represent the shaded part in each okay तो हमको शेडेड पार्ट दिखाने हैं, उसके लिए हमको Fraction यहाँ पे लिखने हैं। तो फर्स्ट आप देखिए कितना है टोटल थ्री रेक्टेंगल्स यहाँ पे हम देख रहे हैं ना, कितने रेक्टेंगल्स देख रहे हैं, थ्री रेक्टेंगल्स देख रहे हैं। इसमें से टू रेक्टेंगल्स क्या है, शेडेड हैं। ओके तो हम कैसे यहाँ पे Fraction लिखेंगे, हम लिखेंगे two third, two thirds. Okay two third हम लोग लिख दिए। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे कितने बॉक्सेस हैं देख लीजिए, स्क्वायर बॉक्सेस हैं। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ना, तो टोटल ट्वेल्व स्क्वायर बॉक्सेस यहाँ हमको देखने को मिल रहा है। इसमें से फोर बॉक्सेस क्या है ना शेडेड है। तो हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, four twelfth. Okay four twelfth ये आप लिखेंगे। और यहाँ पे देखिए सी नंबर पे, तो सी नंबर पे कितने पार्ट्स में बांटा गया है सर्कल को, ये पहले काउंट कीजिए आप। तो टोटल सिक्सटीन पार्ट्स में बांटा गया है। ओके तो हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो यहाँ पे कितने पार्ट्स हैं जो कलर है वो देखिए, one two three four five, तो फाइव पार्ट्स कलर हैं। तो अभी हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, five sixteenth. Okay five sixteenth clear है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, आ, ये है अपना थर्ड नंबर, मैच करना है, मैच द फॉलोइंग. तो हम लोग कैसे मैच करेंगे, आप देखिए फर्स्ट क्वेश्चन को, ये फर्स्ट फिगर को आप देखिए, इसमें से कितने पार्ट्स कलर हैं, one two three, three parts colour हैं और टोटल कितने पार्ट्स हैं, सिक्स। तो थ्री सिक्स कहाँ पे है उसको आप मैच कर लीजिए। तो ये आपका मैच होगा यहाँ से, देखिए थ्री सिक्स, ओके मैच हो गया। चलिए दूसरा हम देखेंगे, ये जो अपना ट्रायंगल है इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं, इसमें हमारे हैं टोटल फोर ट्रायंगल्स। ओके इसमें से टू पार्ट जो है, टू ट्रायंगल्स क्या है, कलर्ड है यानी शेप है। तो टू फोर्थ होगा अपना, तो टू फोर्थ कहाँ पर है, ये देखिए टू फोर्थ है। तो टू फोर्थ में आप इसको मैच कर लीजिए। और नेक्स्ट हमारे पास है आ, ये बॉक्स है और इस बॉक्स में आ, बॉल्स हम लोग को देख रहे हैं। ओके तो कितने बॉल्स यहाँ पे कलर्ड हैं, one two three four five six seven eight nine, total nine balls coloured हैं। नाइन बॉल्स जो हैं कलर्ड बॉल्स हैं। और कितने बॉल्स हैं टोटल, तो सिक्सटीन बॉल है, ओके। तो नाइन सिक्सटीन्थ कहाँ पे है उसको आप मैच कर लीजिए। तो ये देखिए, ये हो गया अपना नाइन सिक्सटीन्थ, ओके, ये मैच करेगा। आइए यहाँ बॉक्स बना हुआ है, तो कितना बॉक्स कलर्ड है, one two three four, four box coloured है और टोटल कितने बॉक्स हैं तो सेवन। तो अभी ना फोर सेवेंथ पे आप इसको कलर करें, मैच करेंगे। तो ये अपना नीचे है, ये देखिए फोर सेवेंथ यहाँ पर है, तो आप इसको इधर से मैच कीजिए, ओके। और लास्ट में आप देखिए लीव्स देख रहे हैं हम लोग, तो इसमें से टू लीव्स जो है वो कलर्ड हैं और टोटल कितने लीव्स हैं, तो टोटल यहाँ पे आ, सेवन लीव्स हैं। तो टू सेवेंथ कहाँ पर है उसको आप मैच करिए, तो ये हमारा यहाँ पर आ जाता है टू सेवेंथ, थोड़ा ऊपर है, चलिए हम लोग ऊपर देख लेते हैं। ये टू सेवेंथ यहाँ पर आ रहा है, तो आप यहाँ से इसको मैच कीजिए, ओके, टू सेवेंथ से। तो इस तरह से ना मैचिंग अपना बहुत आसानी से हम लोग कर सकते हैं। अब हमारे पास है from the following collection of figures I indicate the fraction which represents the number of shaded figures in each. तो शेडेड फिगर्स रिप्रेजेंट कर रहा है, उसको हमको क्या करना है, Fraction लिखना है। तो यहाँ पे देखिए टोटल कितने सोफाज हैं, one two three four five, five chairs हैं, उसमें एक चेयर अपना क्या है ना कलर्ड है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको लिखेंगे वन फिफ्थ, ओके। और यहाँ पे टोटल कितने हैं, तो टोटल सेवन है। सेवन में one two and three, three butterflies जो है कलरफुल हैं, कलर किए हुए हैं। तो अभी हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, थ्री सेवेंथ, ओके। क्या लिखना है हम लोग को, थ्री सेवेंथ। चलिए ये भी हो गया। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सी नंबर पे टोटल यहाँ पे सिक्स अम्ब्रेलाज हैं और सिक्स अम्ब्रेलाज में आपके one two and three, three umbrellas क्या है ना कलर्ड है। तो हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे थ्री सिक्स्थ, ओके, क्योंकि टोटल सिक्स अम्ब्रेला है। और यहाँ पे देखिए रोज ये फ्लावर है, कितने फ्लावर हैं टोटल, टोटल एट फ्लावर्स हैं, इसमें से टू फ्लावर्स क्या है ना कलरफुल है। तो हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसको, हम रिप्रेजेंट करेंगे two eights, okay, two eights, ये हो गया क्लियर। चलिए अब हम बढ़ेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की ओर। कहता है write the fraction in words for each, है ना, प्रत्येक के लिए हमको वर्ड्स में लिखना है। First one is done for you, तो पहला हम लोग के लिए किया हुआ है, थ्री फिफ्थ लिखा हुआ है, ओके। अब दूसरा जो अपना होगा बी नंबर, इसमें हम लोग क्या नोट करेंगे, तो बी में हम लोग लिखेंगे एट नाइन्थ्स, ठीक है। सी में हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे नाइन टेंथ्स, ठीक है। चलिए डी में लिखते हैं हम लोग, डी में हम लोग लिखेंगे फाइव सेवेंथ्स, ओके। इसी तरह से हम लोग ई में भी लिख लेते हैं, तो ई नंबर पे हम लोग लिखेंगे सिक्स थर्टीन्थ्स, ओके। और आइए यहाँ पे एफ नंबर भी लिख लेते हैं हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे टेन नाइनटीन्थ्स, ओके। तो इस तरह से अपना कंप्लीट हो गया ये वर्कशीट। कौन सा था ये वर्कशीट था अपना वर्कशीट वन कंप्लीट हो गया। ओके, चलिए अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे वर्कशीट टू। तो वर्कशीट टू में ना हम लोग को बताया गया है न्यूमरेटर क्या है और डेनोमिनेटर क्या है इसके बारे में। तो अभी जो Fraction है ना उसमें आप देखिए टॉप में जो नंबर है वो अपना क्या कहलाता है, न्यूमरेटर। जैसे यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं टू थर्ड्स लिखा हुआ है ना, तो इसमें टू क्या हो गया मेरा न्यूमरेटर हो गया, और जो थ्री है वो क्या हो गया हमारा डेनोमिनेटर हो गया। ओके, तो आइए बॉटम नंबर हो गया, तो बॉटम मतलब नीचे जो नंबर है और टॉप में मतलब अपर जब नंबर है वो क्या कहलाएगा हमारा न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर। तो यहाँ पे हमारे पास वर्कशीट टू आएगा और इसमें हम लोगों को केवल न्यूमरेटर यहाँ पे नोट करने हैं। Write the numerators of the following fractions. तो न्यूमरेटर्स मीन्स अपर नंबर है ना, टॉप वाला नंबर। तो आप देखिए यहाँ पे क्या है, टू थर्ड्स है तो टू हो गया यहाँ पे न्यूमरेटर, इसमें वन हो जाएगा, इसमें थर्टीन और यहाँ पे फोर, फिर यहाँ पे सेवन, फिर ये सिक्स न्यूमरेटर्स हो गए। चलिए अब हम बात करते हैं second number, write the denominators of the following fractions. तो डेनोमिनेटर्स हमको लिखने हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट क्या हमारा होगा, थ्री डेनोमिनेटर्स, मतलब लोअर पार्ट में जो नंबर है बॉटम में वो हमारा डेनोमिनेटर कहलाता है। तो ये हो गया थ्री, यहाँ पर क्या हो जाएगा नाइन, यहाँ पर फिफ्टीन, और ये हो गया सिक्स, और ये हो गया फिफ्टीन, और ये हो गया टेन। ओके, ये हो गए। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है write the fractions for the following. जो यहाँ पे न्यूमरेटर्स और डेनोमिनेटर दिए हुए हैं उसके लिए हमको क्या लिखना है, fraction. First one is done for you, पहला हम लोग को बना दिया गया है। कहता है न्यूमरेटर कितना है टू, डिनोमिनेटर कितना है सेवन, तो Fraction क्या बन गया टू सेवेंथ। ओके, चलिए हम आगे और भी बना लेते हैं। न्यूमरेटर कितना है फाइव, डेनोमिनेटर नाइन, तो हम लोग क्या बनाएंगे फाइव नाइन्थ्स। फिर आता है न्यूमरेटर थ्री, डेनोमिनेटर थर्टीन, तो ये हो जाएगा थ्री थर्टीन्थ्स। क्लियर है। नेक्स्ट हमारे पास है फोर्टीन एंड एट, तो ये होगा मेरा फोर्टीन एट्स। ओके, नेक्स्ट चलिए आगे बढ़ेंगे। डेनोमिनेटर कितना है एट, न्यूमरेटर एट, डेनोमिनेटर कितना है, तो यहाँ पे डेनोमिनेटर पहले दिया हुआ है, न्यूमरेटर बाद में है, तो अपना होगा eight upon fourteen. Okay, eight fourteenth. फिर डेनोमिनेटर कितना है एट, न्यूमरेटर थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री एट्थ। क्लियर, समझ गए। तो इस तरह से ना हम लोग यहाँ पे Fraction को लिख सकते हैं बहुत ही इजी वे में। अब नेक्स्ट हमारे पास आएगा ordering the ordering of fractions, means कौन कौन से फ्रैक्शंस, कौन Fraction बड़ा है कौन Fraction छोटा है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो तो look carefully at the following strips and the fraction written for them. तो आइए यहाँ पे जो Fraction लिखा हुआ है क्या है, टू फिफ्थ्स लिखा हुआ है और यहाँ पे फोर फिफ्थ्स लिखा हुआ है। दोनों में कौन सा बड़ा है? तो फोर फिफ्थ सबका बड़ा है। देखिए यहाँ पे टू बॉक्सेस को कलर किया गया है, यहाँ पे टोटल फोर बॉक्सेस को कलर किया गया है। तो ये क्वेश्चन भी किया जा रहा है, which shaded part is greater, two और two upon five, four upon fifth. Okay, तो यहाँ पे four fifth is greater than two fifth. Clear है? हम लोग सिंपल सा लर्न करेंगे कि जिसका न्यूमरेटर ज़्यादा होगा वो हमारा बड़ा होगा और जिसका न्यूमरेटर छोटा होगा वो अपना छोटा होगा, ये Fraction के केस में। तो यहाँ पे हमारे पास वर्कशीट थर्ड आएगा और हम लोग को सिंबल यूज करने हैं। कहा गया है use the symbol greater than और लेस देन। ओके, और प्रॉपर प्लेस पे हम इसको क्या करेंगे, फिट करेंगे। तो अभी हमारे पास है टू सिक्स्थ और फिफ्थ फाइव सिक्स। तो आप बताइए कौन सा बड़ा है, यहाँ पे फाइव सिक्स बड़ा है तो हम क्या सिंबल यूज करेंगे, लेस देन का। ओके, फिर यहाँ पे अपना क्या होगा, यहाँ भी लेस देन हो जाएगा और ये ग्रेटर देन, ये भी ग्रेटर देन और ये अपना लेस देन और ये अपना भी लेस देन। ओके, तो बहुत ही सिंपल वे में हम लोगों ने कर लिया इसको। चलिए नेक्स्ट हमारे पास होगा encircle the fraction which is smaller in each. अभी जो सबसे छोटा Fraction है ना उसको हम लोग क्या करेंगे, इनसर्कल करेंगे, यानी सर्कल कर लेंगे। The first one is done for you, पहला किया हुआ है। देखिए फर्स्ट नंबर में हमारे पास वन फिफ्थ था और ये फोर फिफ्थ है, तो वन फिफ्थ छोटा है, इसको क्या किया, सर्कल कर दिया। आइए बी नंबर में देखेंगे, यहाँ पे कौन सा छोटा है, स्मॉलर कौन है, तो थ्री सिक्स्थ और इसमें वन थर्ड और इसमें वन फोर्थ और यहाँ पर, यहाँ पर टू फिफ्थ्स और यहाँ पर टू एट्थ्स। ओके, ये सर्कल कर लिए। अब हमको अरेंज करना है, अरेंज इन असेंडिंग ऑर्डर। तो असेंडिंग ऑर्डर में कैसे करेंगे, असेंडिंग ऑर्डर का मतलब हो रहा है जो Fraction छोटा है यानी स्मॉल है उसको पहले लिखिए और फिर बढ़ते हुए आप लिखते चलिए। तो सबसे छोटा Fraction यहाँ पे आपको चेक करना है कि सबसे छोटा Fraction कौन सा है, उसको आप पहले नोट करेंगे। तो देखिए सबसे छोटा Fraction यहाँ हमको दिख रहा है थ्री नाइन्थ, तो हम पहले क्या लिखेंगे, थ्री नाइन्थ, और फिर यहाँ पे लेस देन का सिंबल यूज करेंगे। क्लियर। फिर हम क्या लिखेंगे, फाइव नाइन्थ, फिर लेस देन का सिंबल यूज करेंगे और फिर हमारे पास आएगा सेवन नाइन्थ। ओके, फिर हम लिखेंगे एट नाइन्थ, फिर हम लिखेंगे लास्ट में इलेवन नाइन्थ। ओके, ये ए नंबर अपना बन गया।
चलिए सेकंड हम बात करते हैं बी नंबर। तो बी नंबर पे हमारे पास क्या है देखिए, आ, सबसे स्मॉल कौन सा है, वन इलेवेंथ। तो आप बी नंबर पे पहले लिखेंगे वन इलेवेंथ और लेस देन का सिंबल यूज करेंगे। फिर आपको लिखना है फोर इलेवेंथ, फिर आपको लिखना है फाइव इलेवेंथ, फिर आपको लिखना है सेवन इलेवेंथ और फिर आपको लिखना है लास्ट में नाइन इलेवेंथ। ओके, समझ गए, बहुत ही इजी था। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे सी नंबर की। आ, तो सी नंबर पे आप देखिए सबसे छोटा कौन सा है, वन फिफ्थ। तो आप वन फिफ्थ पहले लिखिए, फिर लेस देन का सिंबल यूज कीजिए और फिर लिखिए टू फिफ्थ, फिर लेस देन दीजिए और इसके बाद थ्री फिफ्थ लिखिए और फिर से लेस देन दीजिए और फिर फोर फिफ्थ लिखिए, फिर लेस देन दीजिए और आप लिखिए सिक्स फिफ्थ। ओके, ये हो गया कंप्लीट। बहुत ही सिंपल है, आप कर सकते हैं। डी नंबर भी हम लोग कर लेते हैं। तो डी नंबर हम लोग करेंगे यहाँ पे देखिए, आ, ये सबसे छोटा क्या है, वन टेंथ, फिर लेस देन दिए और यहाँ पे थ्री टेंथ लिख दीजिए और फिर लेस देन दीजिए और आप लिखिए seven six tenth. Okay, six, ये सिक्स टेंथ और फिर लेस देन, फिर सेवन टेंथ और फिर लेस देन और फिर एट टेंथ। तो ये हो गया असेंडिंग ऑर्डर में। ये क्या हो गया, असेंडिंग ऑर्डर, मतलब smaller to greater. Okay, smaller to greater, छोटा से बड़ा। अभी फोर नंबर हमारे पास है, फोर नंबर में हम लोगों को क्या करना है ना, डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मीन्स बड़ा से छोटा, पहले जो बड़ा Fraction होगा उसको पहले लिखेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे छोटा की ओर। तो आइए हम लोग यहाँ पे फर्स्ट को कर लेते हैं, ये अपना ए नंबर। तो ए नंबर पे सबसे बड़ा कौन सा है, तो ये है इलेवन अपॉन सिक्स, है ना, इलेवन सिक्स पढ़ेंगे हम उसको, फिर ग्रेटर देन का सिंबल यूज करेंगे। ओके, फिर हम लिखेंगे फिफ्थ फाइव सिक्स। ओके, फिर ग्रेटर देन का सिंबल यूज करेंगे, फिर लिखेंगे थ्री सिक्स, फिर ग्रेटर देन का सिंबल यूज करेंगे, फिर क्या लिखेंगे, अब लिखेंगे हम लोग टू टू सिक्स। ओके, फिर लास्ट में हम लोग लिखेंगे one six, one six. Clear. इस तरह से हम लोग ये, ये अपना हो गया डिसेंडिंग ऑर्डर। अभी हम बी नंबर की बात कर लेते हैं। तो बी नंबर पे हमारे पास क्या क्या देखिए, बी नंबर पे है सबसे बड़ा कौन सा है, सेवन सेवन एट्थ। तो आप सेवन एट्थ को लिखिए पहले और फिर आप ग्रेटर देन का सिंबल यूज कीजिए, फिर सिक्स एट, फिर फाइव एट्थ, फिर फोर एट्थ, फिर आपका हो गया वन एट्थ। ओके, यही सब है, सेवन सिक्स फाइव फोर और फिर वन। चलिए नेक्स्ट हमारे पास सी नंबर की बात करते हैं। तो सी नंबर पे क्या क्या है, डिसेंडिंग लिखना है। तो फर्स्ट में आएगा टेन सेवेंथ, फिर आएगा नाइन सेवेंथ, फिर आएगा फोर सेवेंथ, फिर आएगा टू सेवेंथ, फिर आएगा वन सेवेंथ। ओके, हो गया। नेक्स्ट हमारे पास डी नंबर है, इसको भी कर ले हम लोग। तो डी नंबर में फ़र्स्ट आएगा इलेवन ट्वेल्थ, फिर ग्रेटर देन, फिर टेन ट्वेल्थ, फिर आपका क्या आएगा फाइव ट्वेल्थ। ओके, फिर आपका क्या आएगा थ्री थ्री ट्वेल्थ, फिर आपका आएगा वन ट्वेल्थ। क्लियर है? इस तरह से हम लोग कर लिए डिसेंडिंग और असेंडिंग। तो डिसेंडिंग मीन्स क्या, बिगर टू स्मॉलर, और असेंडिंग मीन्स क्या, स्मॉलर टू बिगर। ओके, चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लोग Fraction को ऐड करने के लिए सीखेंगे। ओके, तो कैसे ऐड करना है, आइए यहाँ पे वर्कशीट फोर हमारे पास। तो ऐड करने के लिए बहुत सिंपल है। अभी यहाँ पे टू एट्थ है और फाइव एट्थ है, हम इक्वल टू साइन दे दिए और टू प्लस फाइव कितना हो गया सेवन, तो ये सेवन एट्थ हो गया। ठीक है, बी नंबर में देखिए इक्वल टू साइन दिए, two plus four, four plus two कितना हो गया सिक्स, सिक्स्थ। ओके, ये अपना ऐड हो जाता है। आगे देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या है, ये है फोर बाई फोर टेंथ और फाइव टेंथ, तो आप इसको ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा नाइन टेंथ आ जाएगा आपका। ओके, नाइन टेंथ आ जाएगा। चलिए अभी हम बात करेंगे डी नंबर। तो डी नंबर पे हमारा क्या होने वाला है, ये हो जाएगा three plus three that is six seventh, फिर ये हो जाएगा one plus one that is two fifth, फिर ये हमारे पास है one plus seven that is eight ninth. Okay, इस तरह से हम लोग इसको ऐड करेंगे। और आगे आते हैं सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चंस हमको ऐड करने हैं, तो कैसे ऐड करेंगे, इक्वल टू साइन दीजिए, two plus five plus two plus one कितना हो गया, टोटल हो गया एट टेंथ। ओके, फिर यहाँ पे देखेंगे three plus one four plus two that is six six. Okay, चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे ये सी नंबर का। तो यहाँ पे one plus one plus one that is three, three fifth होने वाला है। और यहाँ पर क्या हो जाएगा two plus two four plus one that is five six हो जाएगा। ठीक है, बहुत ही इजी है, हम लोग ऐड कर ले रहे हैं ना। यहाँ पे three plus two plus one that is ये हो गया हमारे पास सिक्स नाइन्थ, और इधर आइए four plus one five plus two that is seven tenth. Okay, कर ले रहे हैं। आगे आइए जी नंबर को करते हैं, one plus two plus four, तो क्या हो गया, ये हो गया हमारे पास सेवन एट्थ। केवल आपको न्यूमरेटर को ऐड करना है, डिनोमिनेटर में no change. Okay, one plus two three plus one that is four fourth. तो आप देख रहे हैं ना, डिनोमिनेटर में नो चेंज, केवल न्यूमरेटर को आपको ऐड करना है। बहुत ही सिंपल है।
अब यहाँ पे हम लोग को कलर करना है, ओके। तो कलर करना है, अभी देखिए colour squares to show the correct answer. तो अभी करेक्ट आंसर को शो करने के लिए हम इसको क्या करेंगे, कलर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए थ्री थ्री एट्थ है और टू एट्थ है, इसको ऐड कीजिए तो क्या मिल जाएगा, हम लोग को मिल जाएगा फाइव एट्थ, ओके। तो अभी फाइव बॉक्सेस को हम यहाँ पे क्या करेंगे, कलर कर लेंगे। तो आइए हम लोग कलर कर लेते हैं। ये देखिए हम लोग कलर कर लिए, कितने बॉक्सेस को कलर करना है, फाइव को, तो फोर हो गया और एक हम लोग यहाँ पे नीचे कर लेते हैं, तो ये कितना हो गया, ये फाइव बॉक्स मेरा कलर हो गया। यहाँ पे ऐड कीजिए तो टू प्लस थ्री क्या हो गया, five plus four that is nine ninth, okay. तो अभी ना इसको हमको कलर करना है, तो कितने बॉक्सेस हैं टोटल नाइन, तो सभी बॉक्स को आप कलर कर दीजिए, जितने बॉक्स हैं सारे को क्या कीजिए आप कलर कर लीजिए, ओके। तो ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, ओके। समझ गए, ये सभी को कलर कर दिए हम लोग। चलिए नेक्स्ट हमारे पास आएगा सी नंबर। तो सी नंबर में two plus three, three plus two क्या हो गया, फाइव। तो फाइव यानी हाफ पोर्शन को आप कलर कर दीजिए, ओके। टोटल टेन है ना, तो उसमें फाइव को आपने कलर कर दिया। इसमें आपको क्या हो जाएगा, इसमें five plus two seven plus one that is eight, तो एट पार्ट को आप कलर कर लीजिए, ओके। एट पार्ट को आप क्या कीजिए, कलर कर लीजिए, और टू पार्ट को आप, टू बॉक्स को आप छोड़ दीजिए, ओके। तो ये अपना कलर हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग बहुत ही आसानी से इसको कर लिए। अब यहाँ पे ऐड करना है हम लोग को फ्रैक्शंस को, तो कैसे ऐड करेंगे, तो फर्स्ट नंबर हम लोग यहाँ पे देख ले, आ, ये ए नंबर है। तो आइए हम लोग ए नंबर को सॉल्व करते हैं। तो पहले हम लोग क्या करेंगे ना, फोर फिफ्थ लिखेंगे प्लस करेंगे, वन फिफ्थ लिखेंगे प्लस करेंगे, टू फिफ्थ लिखेंगे प्लस करेंगे, फिर इक्वल टू देंगे, ऐड कीजिए five plus four, four plus one five plus two that is seven fifth हो गया, ओके। क्लियर, इस तरह से ऐड करना है। अभी बी नंबर को ऐड करते हैं, आइए। तो बी नंबर पे हमारे पास क्या है, बी नंबर पे हम लिखेंगे पहले टू थर्ड, फिर प्लस का साइन देंगे वन थर्ड, फिर ऐड करेंगे क्या हो जाएगा थ्री थर्ड, ओके। चलिए सी नंबर को ऐड कर लेता हूँ। सी नंबर को ऐड करेंगे तो पहले लिखेंगे four seven plus two seventh और ये हो गया four plus two that is six seventh, okay. इस तरह से हम ऐड कर रहे हैं। आइए डी नंबर को हम लोग ऐड करते हैं। तो डी नंबर में हमारे पास क्या है, देखिए पहले लिखेंगे two ninth plus five ninth plus one ninth, इसको ऐड कीजिए तो five plus two seven plus one that is eight ninth, okay. इस तरह से हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर ना हम लोग कंप्लीट कर लिए वर्कशीट, कौन सा था ये, वर्कशीट फोर, और इसके आगे है अपना वर्कशीट फाइव। तो वर्कशीट फाइव में हम लोग को क्या करना है, डिफरेंस निकालना है। तो ये भी बहुत ही इजी है, हम लोग इसको करेंगे नेक्स्ट वीडियो लेसन में।
तो आज के वीडियो लेसन में बस इतना ही। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.